दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है। अगर आप पबजी लवर नहीं है तो मैं आपको बता दूं, इंडियन गवर्नमेंट ने सीधे सीधे 118 Chinese Apps को दोबारा से लात मार के बाहर निकाल दिया गया है। ये तीसरा स्टेज है। पहले कुछ ऐप्स बैन किए, फिर कुछ ऐप्स बैन किए, अब 118 और बैन कर दिए। तो जिसमें सबसे बड़ा नाम आता है वो आता है PUBG Mobile और PUBG Mobile Lite का। देखो भाई, जो भी आप पबजी फैंस हो तो आप एक मतलब कोना ढूंढ लो आज और वहाँ पर जाके सो और ये सोचो कि दो दिन बाद वो आपका शटडाउन भी हो जाएगा। अभी खेल लो, खेलना हो जितना, नहीं तो निपट तो चुका ही है ऐप। आपको बता दूं मैं आपको 118 Chinese Apps जो कि बैन कर दिए गए हैं आईटी मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया ने, और इसकी जानकारी उन्होंने हमें Twitter पे दी और आप देख सकते हैं ऐप्स की लिस्ट जो कि आपको दिख रही है। मैं आपको बता दूं ये जो पबजी है ये इफेक्ट बहुत ही ज़्यादा कर रहा था बच्चों की स्टडी को लेकर, या फिर कई सारे ऐसे पॉइंट थे अपने माँ बाप मतलब बच्चे भी खो दे रहे थे कहीं ना कहीं। आपने देखा होगा ये डेथ हो गई, कभी ये डेथ हो गई पबजी के पीछे। तो ये बहुत ही बड़ा कदम उठाया गया है। इवन मैं तो ये कहता हूँ कई सारे ऐसे ऐप्स हैं सिमिलर, उन्हें भी हटाया जाए। अदर नेम है फ्री फायर वगैरह, हटाओ यार, सब बकवास गेम है। ये ऐसे गेम्स हमें नहीं चाहिए जो हमारी मेंटेलिटी को भी मतलब ख़राब करने की सोचे। मैं कहता हूँ गेम शायद बुरा नहीं था, लोग बुरे हैं जो कि इस गेम को बुरा बनाया, और कहीं ना कहीं ठीक है हो गया बैन, बहुत अच्छी बात है। देखते हैं कब तक ये हमारा डेटा लीक भी कर रहा था, ऐसे कुछ कहना है गवर्नमेंट का कि ये सारे ऐप्स हैं जो कि डेटा लीक्स कर रहे थे, और फाइनली इंडिया में बैन हो चुका है PUBG Mobile and PUBG Mobile Lite, और उसके साथ कुछ 118 ऐप्स, 116 ऐप्स जिनमें से apps launcher, apps security, antivirus वगैरह, कुछ वीचैट, वीचैट गुरु वगैरह सारे ऐप्स को रिमूव कर दिए गए हैं इंडिया ने, इंडियन गवर्नमेंट ने। और मैं आपको बता दूं ऐसा कोई पहली बार नहीं हुआ, ये कई बार हो चुका है, दो बार और, और देखते हैं कब तक ये हमारा चलता रहेगा और अपन बाइकआउट करते रहेंगे। Thank you so much for watching this video and कल मिलते हैं।